नमस्कार किसान भाईयों, आज हमार साथ M. Manoj जी जुड़े हुए हैं और ये अपना परिचे देंगे, आप सभी के लिए और जेविक प्रमाणी करण के इसाब से जो जो क्या क्या किसानों को जानकारियें नहीं मिल पाती हैं, वो हमाज इनसे जानना चाहेंगे जी मरत्यी, नमस्कार किसंद्रो, मैं एम्मर नोष्कुमार, मैं मैं साइस नित्या प्रशिवराग्य, और इस समय में मध्यपदेश राजी प्रमरे का सस्ता भुपाल में पलस्त हो, और जो भी किसान भाई इस समय जेविक खेटी कर रहा है, और गो चाते हैं कि उनकी जेविक जो की प्रमारिकन करती है, उनसे कुछ 10 लगवक सस्ता है, प्लब सरकरी सस्ता है, तो बाकी जो कह सरकरी है, तो लिए किसान भाई इन में से किसी में भी आपका प्रमारिकन करवाएं, जिससे कि उनको स्कूप श्रीट में जाए उससे, और उसके बाद गोरो अपना माल यह अमुम्मन कितनी फीस उसको लगती हे प्रती हेक्टेर के हिसाथ से? एक हमारा जो फीस स्चलर है आप नेटर ज्याएंगे इस दिया हूए है अच्छा आपको लगतर है सौर प्रता है हाथ है वसमें यह है कि हमारा जो अपहरा ही नाजबरेश जो राय ब्रमाय कर देख है उसका जो अपहरा जिए हमारा नपयोप के थाए है अच्छ, अच्छ, प्रेशने मानक कहते है उसका भी किसान फीट्रों किका जाता है जो भादल एक ही बर्षक्त होते है तो उस अहस्ता में, 2 साल के बाद फैरा सीवन होगा फुस्टी हो जाएगा और 3 साल जोए ओर्निक किलाया हो लेकिन इधी मन दो उसने भूल से फ़जे लागा रखी है मन दे उसने फ़जे लागा रखी है ले गंदना है इस तरह फ़जे लागा रखी है अपसे चीविया है तो उस स्थिती में किसान को C1, C2, C3 में तूर्ट को ऐसा सलेगा जाए वेमारशन चलेगा तूर्फ के भाब 14 सार में चलेगा जाए भो और रिक टूर्फ का सब्सक्राइब ऋपनिका जाए जाए तूर्फ को ओरनेका स्थ है लेकिन वह माल भेसता ऐसा न अच्छा ये बताएं क्योंकि ये तीन साल का समय लेते हैं तो जैसे कोई किसान है वो पहले साल जोड़ा हुआ है आप से और उसका प्रोडक्शन निकला तो अग ये सर्टिपिकेट तो उसको 100% जैविक मिला नहीं है अभी पहला साली वाल तो इस सिपी में वो जो पहले साल क भर माले उसको किस तरहे टेस्ट करवाकिया और कैसे उसको जैविक में आपन मेज सकते हैं गया एक मिशवास हमने शको जिसको एक मिशवास देख ड़ा है वहल्या आप आपा ब या एक मिश्वास कुछ 10 का कर रहा है या कि chez Big sitting जैविक कर रहा है को सुधिय का अपने काले के बार दो किबार किना होता है बार भारनों को बेसना हुता है Cities को कहार है उसमें को तुटी न हो तो जो जाहां की प्रॉत है लिए इसफीह न होगत Ев Bangla वो उन्होंने बहुत सारे लेबरों को चिनित कर रहा है, वो कि नेट में लेगा आपको, उस में से करीबन इस साल, नब जो 19 में, करीबन 19 लेबरोंटरी ऐसी है, जहांपा की और निक उत्पात हो, इस साल चिनित की गई है, तो उस तिती में आपको इमेर से किसी बैत की रही है, यह जो 19 जो इस साल चिनित की गई है, मतलब एक बात की हम किसाम रही होगे, यह सपश्ट ही करना जरूरी है, कि NPOP के तहट आपकी जमीन का और जो प्रोसेस अलग है, और आपका जो उत्पादन निकल रहा है, उसको एक्सपोर्ट करने के लिए जैविक तरीके से उसकी जो अनालिसिस किया जाता है, वो प्रक्रि सेंपलिंग होगी जो इसकी जो निकल फाल जो इसकी जो पहले है, यह सेंपलिंग होगी जो एक पुस्टी करने के वेश्मी नहीं है, इसलिए आपको आपको रहा नहीं है, यह समझते हैं, कि बाइक कोई प्रोडक्त है, एक्सपोर्ट करना है, तो MP-OP के तए MP-Soka का मानलों अंहोंने जयूद प्रमानी करण ली गया, पस वोई काम हो गया, ऐसा नहीं, जो भी बायार लेता है वो पहले निसी इस्टूर उन्हह प्ला। तो मुख्य रूट बाग से बाद ये आज क्लियर होगी किसानों को कि NP-OP के तहत आपको जेविक प्रमाणी करण जमीन का करवाना है इसके बाद बायर की ये रेक्वायरमेंट है तो आपको जो प्रॉडक्शन आपका निकल गया रहा है उसका सैंपल आनलेसिस करवाना है उसके डूप परामेंटर बेसिस के वी सैंपल आनलेसिस होगा वार्ट है अशिविट जी है, पहली है ऊविरूसय होधी है उसको शक्रमने है पहली हिवस सारी हैं कि अबहुत सारी है, क्या चप्रेकं समौ इसको इसमें नहीं है जो ढई पार चार सपस बrit है अच्रह अच्छा, यह जो है कि अधर ब्रेंडिंग करता है तो उसके लिए वो गुड की प्रोस्टिंग करने का दियो है तो आग्यों का चिए अद्राइब करता है। वो इति किसान चाय तो अपना ज़से मालो दलिया बना के बिशना है तो अपर ब्रेंटिक ने पर सिस्ता हो इतके अनावत से जो भी ब्रेंड चाय वो बना कि बिशना है मतलब आज यह बहुत बड़ी प्रांती थी जो मैं टिसानों से बात्चीत होती थी और समझता था तो मनोच जी से आज यह काफी महपून जानकारी मिली है अपने को और यह सारे किसानों को जो एक्सपोर्ट के हिसाब से अपना प्रोडॉक्शन कर रहे हैं उनके लिए काफी जानकारी है और आशा है किसान इससे लाबामित होंगी और जितने भी हैं हमारे लोग बाग जुड़े हुए हैं कई हमारे से महिलाएं भी जुड़े हुई हैं और कई दूसरे किसान भी जुड़े हैं तो उनकी ट्रेटी किसाब यह और यह कैसे होता है इसके अंडर पीजा शिस्टम चल रहा है तो उसमे जो लोग होता है वो जरी भारत करों होता है मची भारत, दोबेस्टीक मारकेत लिए ह्यां अच्छा वो डॉबेस्टीक मार्केत लिए है वो एक्स्पोट के लिए नहीं है होंगे और वो यह समझ रहा होंगे कि सब हमें एक्सपोर्ट के लिए भी लैब होगा है मेरे खाल से ऐसा नहीं है और चलिए धन्यवाद मनोज भाई और मिलते रहें लिए आख से बिल्कुर शुक्रिए थैंक यू